शिया हजरात मौर्णम में मातम करते हैं और वो नंगे बदन पर चु़्या मारते हैं। अमेज उतारते हैं, और से खड़वी होती ह। लेकिन परदय ना महरम ना महरम, ना महरम you ने दे इसाँ। यहाँ बेपरदगी पहलाई जा रही है। हज के तुरांग, वहां पे मर्दों जन दोनों मेजुद होते हैं, जो हुरतें भी हज कर रही होते उप्रागी होते है तो अब वह आलागल जो पढ़ने का हुगम दे रहा है वह इस जगह पर हुगम दे रहा है किया आप अपने चेहरे को खुना चुड़ने मौराम में मातम करना है मातम तो ही गलत है इसका इसनाम से कोई तालॉक रिए मेरी इस पर कई एक वीडियो ज़रू करना है नगी चातिया लेकर मातम कर रहे है और नामार्म ओर्थे नंगी छातिया धेक रहे है अपने मर्द कि— जैजे जाय, जी जाय, गिसे, सहावी ने किया, अवैसे करनी उनको मालूम होता है कि सरकार का दान्थ मुबारिक शहीद हो जाता है तो अवैसे करनी ने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बलकि ये 32 के 32 जो दान्थ थे वो शहीद करनी एक बच्पन से पढ़ाया जी अवैसे करनी ने दान्थ पान देते हैं ये अपने करने दे अबबा जी परदादा जी अजरत बाबा आदम तु भी मजब फिड़ा उस तु भी पहले गड़ा ना एक एले मुझूद में एक कहाणी यह कराणी बंद करो कर सब जूट है अशियादा करीन बस पैसे कमाने करें सब कुछ बोड़ रहे हैं अब ऑप इन जीनियर साब की बात आपके लिए उजद है आप जो कहेंगे आप वाथ उजद है आप जो कहेंगे आप आप एफ पांड़ और तशहीव बनू अमया को गालिया को गाली इह भी ज अधर चाइब को माधाद आप गाली दिया ना यू दे रहें जो दे रहें आप सवाल करते हैं। मुझे यह बताएं कि सुर्फ मुनाफिकों के लिए नाजिल उभी और वो मुनाफिकों दे आज आपने के बता के जानादा अज आपने के बता के जाना नबील इसलाम ने फर्माया कि मेरे असहाब में बारा मुनाफकीन है वो उस वक्त तक जन्नत में दाखिल नी होगे जब तक कि उंट सुई के नाके से गुजरना जाए जैसे इंपॉसिबल है मैं कहूँ कि जो अंजीनियर साब बेवा याद बता रहे है वो मन घड़ता फिर अरे जो आपने खुद से जिसे घड़ी में है अब इसलाम का उर दिन कहीं से कब सुगी जा उने मरना ने है अंजीनियर नहीं बनना अंजीनियर नहीं बनना अहले तशयो मुहर्म के दिनों में रासिते रोक देते हैं सड़के बंद कर देते हैं अगर कोई अपने बिमार बेहन को अपने बिमार मा को अपने बिमार बाप को एंबुलेंस में लेकर जा रहा है मगर अहले तशयो ने मात्मी हलके बना कर रोस बंद कर दिये, अगर आप रस्ता कोल देते तो शायद उस माँ का, उस बहन का, उस भाप का, उस भाई का, उस ठुपी का इंतिकाल ना होते। रस्ते बंद करके आप हस्ते बस्ते घरों को उजाड रहे हैं। अलम पंजे ताजिये पाक हैं। तो ये चीज़े मज़िद में रखे जाएं, पाक हैं। दुनिया भर के तमाम मुमालिक, शहर दिहात, गरिया बाजार, पूचाओ मिनार, अलगर्स, कौने कौने, और चपपे चपपे में जहां जहां भी इस वक्त हमको सुना और देखा जा रहा है। इन तमाम ही नाज़ीन को डॉक्टर अहमद नसीर की जाने की, इनके ही महबत, खुलूस, अदब, इज़ुन किसार के साथ, अस्सलाम और एक्राम। मादने कराम, हमारा खासा रहता है, इल्मी शक्सियात से आपको मतारिफ कराते रहते हैं, स्क्रीन के जरी, और आप हमारे पोड़कास्ट में मकातवे फिकर के उल्मा इकराम को देखते हैं, जो हमारे साथ बैठते हैं, और बराजमान होते हैं, और उनके साथ हमारे इल्मी कि कहलाएगी क्यों कि कुराण और सुन्त की रोषनी से एहम दलायर देते हैं। हम एहले तर्षियों की खद्वत में हाजिर होते हैं। अहल लख़ित के खिद्बत के ख़दबेंग रखते हैं और आपकी जानेज़ जो स्वारात हमारे पास भेज़ जाते हैं वो तौम मकातब उक्रम की खिद्बत में रखते हैं और आपको वर bestको कुर्ण और सुनत की रोशनी से द्राद देते जाबाद देते हैं आज भी हमारी खुश्किसमत है कि हमारे आज के इस पॉर्ड कास्ट में एहले तश्यो मक्तबाई फिकर की नमाइदगी करते वे हमारे साथ बराजमान है आलिमा खानम मदीहा हुसेइन असलाम हुले अलिम्द्विया आपका शुक्रिया आपने अता पर इस अदो अधिया आपको सवाला है जो आपके खिद्वत में रखना है अहले तश्यों के बहुत सारे उमाई किराम की खिद्वत में हाज़र हुआ लोग समझते हैं कि तसलिअ बख्ष जवाब हमको मिला नहीं है नियुक्त को तवाम आध बख्ष है तो मैं उम्मेद करता हूं कि आप जितने सवाल आपके खिबत में रखने वाला हूँ अगर आपकी जाज़त हूँ शिया हजरात महर्म में हलके बनाकर मातम करते हैं और वो नंगे बदन पर छु़िया मारते हैं तमेजे उतारते हैं और चे खड़ी होती हैं यानि मखलूत आप समझे ना मखलूत सिस्टम होता सब और होती है कि मर्थ नंगा जिस्म लेकर मातम कर रहे हैं लेकिन पीर में नामहरम ना न महरम को नहीं देख सको है महरम महरम को देखिए, यहां बेपर्जगी पहलाए जा रही है, बेपर्जगी हो रही है, जब कि आकां इमाम आले मकाम, सेदना इमाम रहसाइन का, यह कभी मनशूर नहीं रहा, माद आल्ला, कभी उन्होंने ऐसा सबक दिया है नहीं, सोच भी नहीं जब आखिए कि एहल व्य जन्जीर जनी ये सब कि सब चीज़ें जो है न जी ये इसलाम में बिदाइत है और ये टैबू है और इसलाम की बदनामी का बाहस है ये अज़ादारी है इसका शीयानِ अली से कोई तालुक नहीं इसलिए जो इरान के शीया है ना वो इंडिया पाक्स्तान के शिया को कहते हैं ये शियान अली नहीं अज़ादार है उनके हाँ ये चीजों को घलत समझा जाता है ठीक हो गजी मौरम में मातम करना मौरम मैं ना करें आगे बिचे कर लिया करें मातम तो ही गलत है इसका इसलाम से कोई तालू की नहीं है मेरी इस पर केई एक वीडियो जर लना मिनलमतमसकीना बेविलायते अमीरलमुमिनीन वाइमतलमासूमीन अलेहिमसलाम बहुत अच्छा सवाल किया आपने रिस तरह के सवालाद पे गुस्तगू होनी चाहिए ताके जितनी भी मिल्ट इसलामिया है वो इन सवालास सवालाद से इस्तफादा करे और लोगों में अवेरनेस पेदा हो जोग किसलिए ये इस तरह के यानि कर अमल कर रहे हैँ लोग किसलिए मातम कर रहे हैं लोग किसलिए मजालिस पर पाकरते हैं ये सवलाद आज से नहीं हो रहे चीड़े है ये सवलाद हिए जब से अमाम-अली मुकाम की शहादत हुई और अज़दारी की वनियाद जुनाब सेदा अलमियान बीबी जेणब सलाम उल्ला अलेइहा ने शाम में रखी ये अज़दारी पे झाज़ ये सवाल करने वाले आप भी पहले शक्स थे लेकिन चुए हर इलाके का आप यह देखें कि आप किसी भी इलाके में जाएंगे हमारी जबान एक जैसी में लेकिन अल्ला ने तो और भी जुबान को पसंद किया ना ज़ो चीज अल्ला पसंद करे लेकिन हर बंदा हर भी जबान में गुफटगू नहीं करता जो जिस इलाके से तालुक रखता है वो उसी जबान में गुफटगू करता उसी जबान में बोलता और आप यह देखेंगे कि आप पचास किलो मीटर के फासले पे जाएंगे आपको लोगों का रहन सेहन उनकी गु के ह여ँ गे हमारे यहां के लोगों के तौर तरीके और तरह के होँगे अजादारी जो लोग इस टाइम कर रहे हैं यह के मकतब तश्यों के अंदर जो कमीज उतार के मातम किया जाता है या अपने आपको मारा जाता है जिस जन्जीर जनी की जाती है पहले तो हम यह देखेंगे कि आया एहल बैत अलही मुसलाम में से किसी ने यह अमल किया है क्योंके हमारे लिए उम्मत मुसलिमा के लिए जो एहल बैत अलही मुसलाम ने अमल किया है वो ही सुनत इलाहिया है बेकुल सभी ठीक है और अगर बावफा सहाबा इकराम में से किसी ने वो अमल किया है तो हमारे लिए वो अमल भी जो है यानि मुकलित है हम तकलित करने अब यहां पे मैं वह वाक्या बियान करना चाहूंगी जो के तमाम मकातब फिक्र के उन्मा ने अपनी किताबों में लिखा है कि जंग ओहद में जब सरकार का दांथ मुबारिक शहीद हुआ तो एक आशिक रसूल तो ये था कि वो कुछ और भी कर सकते थे कुछ और भी अमल मुसला पकड़ सकते थे दूआ मांग सकते थे कुछ और भी कर सकते थे लेकिन जो ही मालूम हुआ कि सरकार का दांथ मुबारिक शहीद हो गया तो अब ऐसे करनी ने एक नहीं दो नहीं तीन नहीं बलकि ये 32 के 32 जो अब चाहिए था कि आवैसे करनी को ये पेगाम देते कि वो रसूल जो वामायनती कौनिल हवा इन हुआ इल्ला वाहिए उन्युहाग की मिजदाग जुबान रखता है उस रसूल को ये चाहिए था कि वो कहते कि आवैस करनी ये तुमने अमल अच्छा नहीं किया अपने आपक पून निकाला है जदो को कि है तो ये लेंट लेकिन विटाये रोकने के मना करने के जूही पताचला बलके जनत से अवाइस करनी के लिए वह पल जुहां आज हम खाते हैं जाए वह सक्टरल करनी के लिए आया और ने तिए कि वाकलंत कैनि वाथ बक्ति अवाय था ऐस ochot जा मदरी मिर्जा साब कुछ इस वक्त बहत्रीन काम कर रहे हैं उनका क्लिप इसी तनाजन में मैं चलवाना चाहता हूं कि जब उन से पूछा गया कि वैसे करनी के लिए केला नाजिल हो गया उन्होंने पने दान शहीद कर लिए उनका क्या कहना था क्लिप आपकी स्टिंस पर ये केलों के गुच्छे जन्नत में होंगे वैसे करनी दे अबबा जी परदादा जी अज़रत बाबा आदम तुभी मदब इड़ा उस तुभी पहले गड़ा ना ए एक केले मुझूद ने अल्ला ने जन्नत में रखें मैं केले हो ने केला नाजल होया थी केले पहले भी इए एक काणी है कर इम बंद करो वरना काफिर जो है ना मनला केंगे तको आब कर देंगे केला कितना पुरान है जबीं के ओपर तो आप केंगे वैसे करनी के ओपर नाजल हुगा है एक और यह थी केला वरना मसीबत कड़ी हो जाएगी इसलाम के लिए काधे जी अवैसे करनी ने ये दाथ तोड़ा ये तोड़ा ये तोड़ा तोड़ा सार ये तोड़ी बतीसी निकाल दी और कियी मुजियम, बलके मेरह बाश्याही मस्छिद वाले म्यूजियम में भी एक आध दात पड़ावा है कितने म्यूजियम में उध दात पड़े हैं जारक कारूबार चमक रहे हैं ना इसके उपर इसकी मैंनेन को फकी दी थी बहुत बड़ी फकी इल्जामी एंटी-वैनम मैंने इनको का कि ये फैसला करो मौला अली बड़ा आश्के रसूल है ये वैसे करनी ये वैसे करनी से भी पूछो ना तो वह भी का पूछेंगे कि यार मुझे मौला अली के साथ जिकर कर रहो किदर अली और किदर मै अब ऐसे करनी तो जंग सिफीन ने मौला अली के हाथ पे बैत होके जंग सिफीन में अजलत अली की तरफ से लड़ते हुए मौाविया रदियल्ला अली के खिलाफ शहीद हुए है तो ये कहेंगे जी मौला अली बड़े आश्के रसूल थे इजातर शिये ही बियान कर रहे होते है या ब्रेल्वी कर रहे होते है तो सही मुस्लिम के अंदर घजब अहद का चैप्टर में काले और बुहारी में भी दोनों में यदिस मुझूद है सहाल इबन साद सादी कहते है कि अल्ला की किसम मैं जानता हूँ मैं अब आखरी सहाबी बचा हूँ जिसने ये मनजर देखा हुआ है वो बुड़े सहाबा में से थे और लोग ना हाज के मौके पे उनको गेर लेते थे ते तुसी जूर नों वेखे है सानों दसो मैं उन आखरी सहाब में से एक बच गयो जिसने अहुद का ये मनजर खुद देखा हुआ है बुखारी मुस्लिम दोनों में है कि नबी लिएसलाम के जब ये चार दाथ शहीद हुए तो इतना खुन निकला कि आखरी लिए बिएशर लास होने की विए ता से यानी पानी डालते थे और फात्मा जखम दोती थी और जब वो खून नहीं रुकता था तो स्यदा फात्मा ने कौटन का कपड़ा जला के उसकी राक हुजूर के उस जखम पे रखी तो वो जखम का खून रुक गया और कौरान में भी आना हुजूर की शाहदत की खबर मशूर होगी सुर्य अलिमरान 144 वो मा मुहम्मद इल्ला रसूल गद खलत मिन कबलह रसूल वो आयद नाजल हुई थी तो मैंने इनको ये फखी दिये कि जिस शक्स ने अपने सामने और फात्मा ने जिन्हों ने अपने आतों से उसका मरम पटी की उस जखम की उन्हों ते अपने दाउस नी तोड़े फुरत कर रहे हैं करें सब जूट है अशिया जाकरीन बस पैसे कमाने के लिए सब कुछ बोड़ रहे हैं जबकि किसी हदीश में अच्छा मुझे ये बताएं कि जो मिर्जा साहिब हैं वो यूट्यूब के ओपर ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं अब वो पैगाम फिला रहे हैं दीन का चुक्के आप नौजवान दीन से ना बलद हैं अगर ऐसी बाते नौजवान सुनते रहें कि के लाव वो यूट्यूब पर बैटके बात करें तो वो दीन फिला रहे हैं और अगर हम अपनी बेटियों को अपनी इजटों को लेके सड़कों पर आ जाएं मैं दूसरी दली में कि कमीजवान करना मखलूत नहीं हर जगा पर नहीं नहोता मखलूत मुझे आप यह बताएं जीनियर मौहमद अली मिर्जा साब आप उनसे ये पूछिएगा कि वो अल्ला जिसने खुद कुरान में पर्दे का हुकम दिया अब पर्दा है क्या आया अपने आपको बिल्कुल वो चेरे को भी चुपाना है या उसकी कुछ लिमेक्स हैं जो अल्ला ने हमें दी है अब पहले तो ये देखना पड़ेगा पर आपके लिए जो कुरान में पर्दे का हुकम आया है कि वो अपने आप अपने आपको इस तरह से चुपाएं कि वो जो अपने मकसूस उसकी बॉडी इसकी आजा आधा है वो जाहिर ना हो ठीक है तो ये ये पर्दा है बाकी औरत भी इंसान है उसने बाहिर माशरे में जाना और इस बात पे तमाम मकातवे फिकर के उल्मा जो हैं मुतफिक हैं हज के दुरान आप जब जाते हैं उस वक्त वहां पे मर्दों जन दोनों मजूद होते हैं बेशक्त मर्दों जन वो भी हज कर रही होते हैं मर्द भी हज कर रही होते हैं अब अल्ला ओरतों के लिए क्या हु हज इसलाम का एक पुक्त है जो के मुसलमानों वे फर्स हैं और उस पर जो जो हुकम लागूंगे, मुसलमान को करना पड़ेंगे, मातम का हुकम अल्ला ने जिया, और अल्ला ने का के, ऐ मर्दों, अपनी चातियों को नंगा करो, और ना महरम अर्थों के सामने जंजीर जनी करो, जो होते तुम को टिक-टिक बात के देख ते रहें, ऐस मैंके ये बताएं, कि आपका इतरास सिर्फ मातम पे ही क्यों ही? जदीा रहें किशे मातम, जमके कीजी मातम इतरास में है, मातम पे ही क्यों है, परदे का रहें हूँ हुकम है, और ना महरम औरते हैं, Mरदों की नंगी चातियां मखशूस हलकों में देख लिए होती तो पता आप क्राइए कि लिए तो इतना परदा करें टो इसीतरह मर्द के लिए बिदे इतना परदा नाज Verkehr जो परदा है तो मर्द का जो परदा है उसकी चाहे बिद्लिन जोग Noah भाई यह लेतोज समझे हैं मैं जो कहना चाहिए उपर वाला हिस्सा उसका नंगा भी हो तो वह निमाज पढ़ सकता है इसमें इस्लाम ने मना नहीं किया मना नहीं फरमाया अगर तो जब वो निमाज पढ़ सकता है तो फिर अज़ादारी क्यों नहीं कर सकता अगर का तालुक नमाज से कैसे हो सकते हैं अजिए आप कमाल बाते कर रही हैं आप मुझे यह बताएं पहले तो वैसे करने का रिबेटल इंजिनियर साफ ने कर दिया कि ऐसे कोई हदीश कोई रि यह बतारे हैं आपको यार्ण मंघर्श और का भास करते हैं तो हवालाजाथ के सब्सक्राइए हैं हावालाजाथ पिर अच्छा मुझे वाद बताएं बीजूगाण हैं यह बताएं अप जो हवालाजाद झिएजर साफ देते हैंं या जो जीसी किताबे वो पढ़ते हैं उसमें तो और भी बड़े हुआले लिक्यों में फिर उनको भी माने रहा है इसकूरि अपर भी आप necessity अन्यवरी सीरिस नोट मुझे अब यह जो आप के हम हो रहा है हल्कों में नंगी च्छातियां मलद लेकर आप्धा थे सवाल और ना महरम और से नंगी छातियां देख रही हैं अपने मर्द की घैर मर्दोंकों कुनी की झायद है हां या ना अग्ला सबांकि यहुomet आजाए किसे साबी हैं ने किया कि और कि आहरों एक बार बेस्ट को एक जू आँ वार्वनिए ने किया आप बार बार इस बात को क्यूं और आप भी खुड़ियों जैसें घड़ी। अब इस्लाम का और दिन का हिसा कप खुगespère है होती है जी क्या उने मरना नहीं है जवाब नहीं थी ना बिलकुल सब ने मरना एंजीनियर नहीं मरना कैसा पूटकास हो रहा है पहला पूटकास है जो इस तरीके से हो रहा है आप जवाब ने ले रही है और आप एक बात को बार बार के आप पर्दा नी करते पर्दा नी करते मैंने कम था अहले तश्यों जितना पर्दा करते हैं मैं दोनों आदों से सलाम कर रहा हूं अपने अह चपर चत्व किया सब्सक्राइब का थी ऐख कर एंद है और मर्दों मेहम पहने नहीं मत भी की नंगी। कि को टिक बाम कर सकौ है हारी नहीं है। सारि मैं नजर पड़ जाते है है यह तो आपकी आपकी नियत पर डि पाम पर एंद मैंब्ड़ हे रहे हैं माइटम की हुमि how 45 पानी है चुमा मुझे क्यों मादम कव नबी ने उसक आ किया किया थ और किया था माटम सब्सकुरा क्या किहा थाट बल를 के अपने जूत्व attitude और रोते थे कि आप माशाला बेस्ट्रिंग को सुखर से, मुझे बताए, कि मुझे पर ये बताए, यूसफ नभी के लिए यकूब नभी ने मातम किया यह नहीं किया, यह अपने अंजीनियर साब से पूछें आप, नभी है ना, मासूई है ना, उनकी जुदाई में रोई थे, उनकी जु है, तो पूछें आप, कि वो मासूम थे, और क्या मासूम को यह नहीं होता, कि मासूम जिन्दा है, यह मर गया, यह इस दुनिया से चला गया, फिर अगर पता था याकूब नभी को, कि वो हैं, मजूद हैं, तो फिर क्यो रोते थे, वो क्यो रोते थे, बिल्कुल से ही है, इनका एक मौकिफ है, और वो बयान कर रहे हैं, बिल्कुल से, लेकिन अब मुतमाइन और तसली बख्ष जवाब, अभी मुझको नहीं मिला, आप एक ही सवाल पूरी दुनिया में लेके क्यों फिर रहे हैं, आप कमीजे पहनवाना चाहते हैं, तो आप सब को गिफ्ट करें करूं, इसमें वो बकाइदा कि में जो का ब्रेंड हो, कप्रो का ब्रेंड हो, उसमें ड्रेसी जों, और मैं कभी बांड सकते हूं, परजे के लिए वेचरीन होगा, अग्रा सवाल करूं, आप मुझे ये बताएं, हाज की दुरान और और मर्दों को नहीं देखती हैं, जब के पीट का यानि कमर का मखसूस ही साथ दिख रहा होते, अच्छा बहुत दिखें तो जाइज है, ये इसको तो ख्रेंड है, चुँके लाने कहा, चुके लाने कहा, अल्लह ने कहा, अल्लह ने इसलाम में हज को उतने एहम खरा देखें, अगर तो ये हम अपनी जात के लिए कर रहे है ना, तो फिर तो ये गलत है, लेकिन जो चीज हमें मासूमीन की तरफ ले जाती है, उनकी तरफ जिस चीज की निस्बत मासूमीन के साथ हो जाती है, वो चीज तो हर तरह से जो भी आप कर रहे हैं, जो मासूमीन की तरफ ले जाती है, आम महबत में कर रहे हैं, जी शहादत की वज़ा से करेंगे ब鐲 र्रा को गालीं देटी दिखाई देटें बानो मैया पर तान करते दिखाई देतें एहरतिजय को तुष्मिल क्या है जबके सेदना उस्मान इखनी भी बनो मया से थे और आका करीम सब्सक्राइब को दो बेटियां भी अपनी दी और दो बेटियों से अकद भी जो कुरान ये कहता है कि रसूल की बीविया जो है वो उम्मत के लिए माएं हैं तो वो कुरान कैसे आज़त दे सकता है कि जो रसूल की बेटियां हूँ वो उम्मत के लिए जाइज हो जाएं जिस नभी ने सरकार에 रसालतिमाप ने जिसका कुरदार ही दिन-े उम्हमदी के अंदर ैसलाम की हिस्थियत रखता है जिसका किरदार ही इसलाम है उस नभी ने अपनी बेटी फातिमत उजारा सलामुलाहा का रिष्टा सोहाभियों में से किसी को नहीं दिया तो उसकी बेटी आगे से अपनी बेटी का रिष्टा किसी सोहाभी को कैसे दे सकती हैं सोहाभी की बेटे को कैसे दे सकती हैं ये तो नावसुबिल्ला गलत बात है और हम इस भी इताएं ते बिल्कुल भी एमान नहीं रखते और हम इस बात को बिल्कुल भी ने हम माना बैटे है हमने कुरान की आयतों के आयने में सरकार को माना यही एगर आज भी छाइतों की हट कि कुरान की आयतों के आयने में मानें तो हमारे बहुत सारे इकतलाफाद दूर हो सकते हैं अगर हम कुरान पे अमल करना शुरू कर दें कुरान को पढ़ना शुरू कर दें सिर्फ हिल सारे लोग ऐसे भी हैं जो एले सुनतवल जमाद के अंदर हैं वह भी गाली गलोज करते हैं यानि बे शाओरी जो है वो सिर्फ शीयों के अंदर नहीं हैं जो इस तरह की अमल करते हैं हम नहीं जो एले तशेयों के अंदर जो लोग हैं उनकी ताहित करते हैं इस बात की और नह मैया को गाली गलोच यातान कर रहे हैं आप उनको कर रहे हैं नहीं ऐसा नहीं है पिर क्या है गाली गलोच करना किसी भी मजभ के अंदर अच्छा नहीं समझा जाता आप क्या की जाती है गाली गलोच किसी भी देखें गाली गलोच करना और उन पर तबर्रा करना यह दो चीज खा नो और तबर्र रहारा दो चीज़ ना तबल्ण और तबर्र नहीं इसमना किसी से ढूरी इस तात्रा जाम्ल्ड पे इसमें तो देना ऑसको देखना या nodya के मुताबग खुद अंदो आ ग्रा करना लफ बरात से तबर्रा निकला है. जैसे के हम कल्मा पड़ते हैं ला इला है, तो ला कहके हम पहले तबर्रा कर देते हैं. कि कोई नहीं है? अलान ला तालुकी. अलान ला तालुकी का नाम जो है, वो तबर्रा है. लोगों ने इसका गलत concept लिया है कि गाली ग्रोच गाली ग्रोच किसी भी मजभ में जाइज नहीं है वो कोई भी मजभ है सबसे पहले हर मजभ जो है वो हमें अदब का इखलास पर दो आपके हाँ गालिया दे रहे हैं जो कि सबस्चा सबस्क्राइए अधर, मैं तो आप उनकी बात कर रहे हैं जो लोग सबस्चा अधर्यक्राइ मेरी बात को πहले अब मेरी बात को सुनें सुनतू रहा हो हैं ? कोशिछ तो करना हुआ शुनतू रहा हुआ हुआ है ? आप सुनेंगे तो फिर ही हम सहाबा इकराम को बुरा बला को कहते हैं बलके हम बुरे को तब आप अगला सवाल मा करूं अगरी सवाल कम्पलीट नहीं दो के सवाल करें सहावी होता क्या हीु ईमान की एन हालत में इसने आखाः करीम अ खजडरे मुष्टफा के रहे आ्लिये वालेव अलिह वसम् राहतल आशिकीन मुराद smartphones right कें मुंत्रफ सिना का दिरडार कर लिया एन इमान की खानि हम आपे CC स्थान धानि . तो पिर हमें भी तो बोलने का है ना जवाब देखे जाब देखे जाब देखे जाब देखे जिए ज़िए इमान की हालत में आखा कादिदार इसलाम के सुनहरी फर्मुदात पर अमल नभी ने जो कह दिया वो रख लिया जिसे छोड़ दिया उसको तरफ किया एहल बैट से बैट को ख updatedना किया उसने मुहम्मद मुस्तफा को ख़र ना किया जिससमें एहले बैट से मुहमम्मद मुस्तफा से मुह बद की ऐमान केराता है समआ की तो यानि उसको 組ण कहते हैं वकौल आपके बैन वहतना अबरभी तो बेहान आप जिस पयान से अपके मेरी थिन्हारी मारा 한가 कहदित बया ठीद सरकारिर सालत इमा vet professor का ये फर्मान है कि जो ऐमान की हालद में बरा और जिसने सरकार इमा- मराने इमान लाए सरकार इरे इमान लैया सरकार इमात का कल्मा बरा और जिसने इसलाम की त्माम जो नबी ने कह चोड़ दी यन तरकिया आऽ था भी यक irgendwas नबी के पहलू में बैचने वाला सहावी होता है नभी को देखने वाला अगर सहावी होता है कलमा पढ़ लेने वाला सहाबी होता है तो गुरान में फिर सूरे मुनाफिकों अल्हा ने क्युं नाजिल कि इंदर, किन के लिए किये, वो मुझे बंदे निकाल के आज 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 आप दिखाएं, सूरे मुनाफिकों कि नोगों के लिए नाजिल हुए वो कौन से लोगते जिनकी सरकारे रिसालत अबाद की मजूदगी के अंदर अल्ला ने सूरे मुनाफिकुन नाजिल किया है बिर्रहमत अल्मीन नभी काइनात की रहमत नभी मजूद यानि वो नभी के जिसके लिए कहते है सारा जहान बनाए है तुम्हारे नहीं मैंने चाहत नहीं जाना जाओं तो मैंने सरकारे रिसालत अमाद के अपने नूर से खल्क किया और मुझे ये बताए वो नभी के जो तमाम जहानों के लिए वमार सल्ला का इल्ला रहमत अल्मीन नभी है वो नभी की मजूदगी में अल्ला सूरे मुनाफिकुन किन लोगों के लिए नाजिल होई और मुनाफिक क्यों थे आज आप ने कि बता कर जाने बता कर कि जांसा सवाल कर कि बता कर देकर ख 1700 आप ने जवाब पोछ रहें मुझा आप मुला अली के मलंग से मुछ रहे हैं, मुला अली की पापोश मुबारिक का सद्खा है, जो मैं जवाब देने माना है, सुरह मुनाफिकून, सब एमान ले आए, एमान वालों के लिए, एमान वालों के लिए सुरह मुनाफिकून नाजल हो रहे हैं, सुन लेए, सुन लेए, सु है जो इमान लाता है तो बाद में मौमिन बंता है ना भई हम इमान लाए हैं इमान के बगए अब्तर है यह नहीं देखि विम्ष्द करनी रहे मो लियुटायी लांग कि आamtड दो फिर तरन के लांग की ऑल वो घंजीर मौला से मुभ्बत करें का दावधार था और शहाबी आया भी के इस शक्त में से आपके कट्ब की बुआ थी आपके खुन की बुआ थी आपको सदा दीजी मेरे मौला अलीय लिबार्म सराम अली इस पार्म guidance क्या सदा कैसे प्यों जुर्म करेंगा?' अब इमान दुल्याया था, मुनाफिक था, मुनाफिकत थी, मुनाफिकत की बूब भी आ रही थी, उसके रहे सुरा मुनाफिकों नाज़ा नबी अस्लाम ने अध्याली से एक दिन फरभाया था, अगली उमतों में सबसे बड़ा बदबख्ख हो था जिसने कौम आथ की हुटनी को कतल किया, और उसके पाद अधाब आ गया, तेरे सर के खूल से, तेरे बाड़ी को रंग लिए, और वोई हुआ है, और उसके बाद पर अब देखें उम्मत एक जगा जमानी हुई है, हजरत अली एक आखरी कोशिश थे, एक ऐसा शक्स जिसने आट साल की उमर में इसलाम कभूर की, जिसने इसलाम को जिसने इसलाम को जीरो से तीन पर्याजमों में पहलते हुए और अब उसको बुडाते में ये दिन देखने पड आप आप कर सका हुए ये इस बात को तसलीम करें ना आप करें जवाब उनको ना जिवाब पर प्र आप बताएं कि पर जो एमान लाना काफी नहीं है हर मुसल्मान के लिए मैंने कब कहा हर इम तो आप ने खुद ही तो कहा अभी ये प्रोकास लोग देख रहे हैं बहुत बारीक बिनी से उन्होंने मेरे सारे जुम्ले सुने हैं मैंने कहा इमान ना सिर्फ इमान लाए बलके जो इसलाम ने कहा फर्मुदात पर अमल करें आका ने जुद्या वो ले जो चौने वो तरक करें पिर मुझे ये बताएं पिर मुझे ये बताएं पिर मुझे ये बताएं कि जो एमान लाए थे वो कौन से थे और जिनके लिए सुरह मुनाफिकून आया था वो कौन से थे सही मुस्लिम में 7035 नमर अदीस है कि नबी लिस्लाम ने फर्माया कि मेरे असहाब में 12 मुनाफकीन है वो उस वक्त तक जन्नत में दाखिल नहीं होंगे जब तक के उंट सुई के नाके से गुजरना जाए जैसे इंपॉसिबल है जैसे कुरान में भी आए सुरत अलराफ में के काफर जन्नत में दाखिल नहीं होंगे यहां तक के सुई के नाके में से उंटना गुजरे यह अरब का मावरा था तो वो मुनाफकीन के नाम उजफा अबन जिमान को नबी लिस्लाम ने बताए मसला 96 है मेरा अजमत सहाबा रदूल मुनाफकीन और सुनी शिया के इकतलाफ का तहकी की जाइजा उजफा अबन यमान ने उम्मत तक वो नाम नहीं पहुचाएं इसलिए कि नबी लिस्लाम ने मना फरमाया था और जाहरे उससे फिर एक बड़ा मसला भी खड़ा हो सकता था बारल एक इशारा उन्होंने दे दिया था अज़रत अली की खिलाफत इस्टैबलिश होने से 40 दिन पहले वो फोत हुए उन्होंने मरते वक्त अपने बेटे को नसीयत की थी कि मेरे बाद जब तुम इखतलाफ देखो उनके बेटे का नाम था मुहम्मद बिन हुजैफा तो तुमने हर मसले में हज़रत अली के साथ रहना है तो अगली गलत उसी आप समझ जाओ ठीक है जी बाकी मेरा वाक्या कर्वला वला पुरना है इसी बात का जवाब लेने के लिए हम आपके ख़र में हाज़र हुआ है कि आप हमको बताईए कि वो क्या वो बनो मया के लोग थे जिन से जिन पर आप लोग तान करते हैं क्या उनके लिए सुरा मुह नाफिकुन नाजिर की गई ये आप लोग बताएं उन में बहुत सारे लोग है ये अपने बचाने हैं नबी की जिन्दगी में सरकार रिसालत इमाप सल लगा लेह वाली सलम की इस जिन्दगी में दो तरह के लोग मजूर हैं एक वो लोग हैं कि जिनको सरकार के दरौाजे पे जाने का शर्फासिल होता है और एक वो लोग हैं जिनके दर्वाजे पे सरकार खुद चल के जाते हैं इक वो लोग हैं जो सरकार को अपने दस्तरकान पे बिठाना बाईसे फखर समझते हैं एक वो लोग हैं कि जिन को सरकार अपने दस्टरखान पर बैसे फखर समी है ईक वो लोग हैं जिने सरकार अपने कांदे पर उठाना बैसे फखर समी है इतहाद बेन मुस्लिमीन के इतने दाई हैं आप ये देखें शिया कम्यूनिटी के लोग मक्तब तश्यों के लोग इतनी वफादार को मैं खुदा की कसम 14 सो साल पहले अगर किसी जानवर ने भी आल मुहम्मद से वफा किया ना तो आम उसके भी ताब्यादार हैं आम उसके भ तो हिबुना लाहा फ़ता भी उनियो विबकुम उल्लाहु वयक्वरनाकुम जनूबाकुम वल्लाहु गफूर ररहीम ए मेरे हबीबिन लोगों से फरमा दीजिए जो मुझसे मुहब्बत का दावा करते हैं कि अल्ला उस वक तक दावा मुहब्बत को कबूल नहीं करता उसने मेरे हبیบ का इत्बा कर लिया मेरे रसूल के अतार कर ली पर उसे जबान से कहने की जरूरत नहीं कि मैं ला से महब्बत करता हूं जो बीमेरे मैं र्लाव खुद उसे मौभबत हो नतीजा ये निकला कि अपने लिये इश्ह को मौभबत का मेह वरो मरकज करार दिया वो जाते मुस्टथफा को करार दिया और हम शियाने, अली अबितालि ने सुन्मत इणि अलाही पर अमल करते होए अपने लिए इश्क औ मुहबत का कावा किसी और को नहीं बनाया बलके बतूल के बाबा को बनाया है हम शीया जिसे भी मानते हैं ना मसीर भाई जिसे भी मानते हैं हम जाते रिसालत की वज़ा से मानते हैं हमारी जाती दुश्मनी किसी के साथ नहीं है हमने की वापस में वो कि क्या कहते हैं एक दूसरे से जाइदा दे हैं नहीं हमने कोई प्रापटी एक दूसरे से लेनी देनी नहीं है कि हम को हमारी कुछ जाती रंजिश नहीं है हम जिसे भी मानते हैं जाते रिसालत इमाप सल्लाहु लिह वाली वाली वसल्म की वज़ा से मान है क्या लोहो कलम तेरें बस जिस जिस ने भी मुहम्मद से वफा की है उसकी नलेन हमारे माथे का ताज है और जिस जिस ने मुहम्मद से बेवफाई की है या मुहम्मद की आल से बेवफाई की है वो कोई भी हो हमारा बाप ही क्यों न हो वो हमारे लिए बिलकुल भी काबल इहतराम नहीं है हम उसको नहीं मानेंगे हम इसको इनसान ही नहीं मानेंगे सहाबी मानना तो बड़ी दूर की बात है हम उसको इनसान भी नहीं मानेंगे हमारे नस्दीक सहाबियत का जुम्यार है हम मिलत इसलामिया को यही बताते हैं कि याद रखें जहां पे सरकार ने सहाबी को मनवाया वहां पे आप सहाबी को मनवाया वहां पे आप आहल बैत को मनवाया वहां पे आप आहल बैत को मनवाया आप सभाइव अलद किसे कहते हैं महबत मोहबत और इष्क और मोहबत और अब अश्क और चीजे दो और चीजे translate और है इश्क और है और मवदत और है मवदत जो मचली और पानी के माबैन होती है ना उसको मवदत बोलते हैं कि अगर मचली पानी से निकाल दी जाए तो वो जिन्दा नहीं तरब के मर जाती है तो सरकार ने महबत का दावा सरकार ने महबत नहीं मांगी इश्क नहीं मांगा बलके कहा मेरी रिसालत का अजर मैं तुम से ये मांगता हूं कि मेरी एहल बैत से मवदद करो यानि कि एहल बैत के बगार आज दुनिया का कोई भी इनसान है आपके प्रोग्राम में कोई भी देख रहे है अगर मेरी बात किसी की सोच तक पहुंच जाए किसी के दिल तक पहुंच जाए और किसी का एमान अगर ताजा हो जाए और कोई उस पर अमल करना शुरू कर दो तो मैं समझती हूं मेरी बक्षिश के लिए यही काफी है सरकार ने मवद्द मांगी है अज जो भी अहलिवहे बे holistic से दूर है वह अपने आपको जिन्दा ना समझे चाहीं की तर're मोसरी का tight मचली का पानी से तालोख है मचली पानी में रहे जिंदा रहती है पानी से बाहिर च्वार जाती है मरति मर्थी नहीं है फोरण ही मरती है पहले तरब थी पर इनसान उसको पका कर खा ले थे इन्सान को पानी की तरव हो थी इन्सान पानी पीते हैं यानि मचली का तालूप पानी से हैं वो पानी हम नहीं पी रहे हैं वो मचली मांग रही है क्योंकि उसको मवद्दत है पानी से वो कभी छोड़ती नहीं है ना पानी को आप मजरा बढ़ा रहा हूं आप मजलिस में पढ़ने के में काम आएका मुकाम जी बहुत शुक्रिया अगला सवाल मैं करूं अगर आप इदास हो तो जी जी करूं अगला सवाल करूं कि यह मैं सड़के बंडों जाति हैं Imam Ali मकाम सयदना इमाम हुसेन इबन-आली-बन-अबी-तालिब-छुम्सलाम अलाहमस्वाल सुल्यालाममद देखें हमारे मुद्दत देखें आहल सुनत से तालुक है जा म मुद्दत देखिया और महसूस कर रही हैं अलहम्दुनल्हा इमाम Ali मकाम सैदना इमाम हुसेंद अबने अलिये अबितालिब अलेहुस्सलाम इनसानेत के लिए अपनी जिनदी वक्फ करती लेकिन एहले तशयोग जो उनको मानने के दावेदार हैं मगर एहले तशयोग महर्म के जिनों में हलके बनाकर रासिते रोग देते हैं सड़कें बंद कर đेते हैं और इनसानिए को ये मसला लगाond कर डर्पेश है या इस वक्त पूरी इनसानिए की रह में एहले तश्यों रॉडे अठा रहे हैं इस तरहें से कि कह अगर कोई शक्स अपनी बिमार बहन को अपनी बिमार मा को अपने बिमार बाप क में आभलाक तत ही अक्षो को में तो अभली मां इसमेश कोदेन कि यह एक्ष्टा वह ने une调 पर नहीं हुए है और इसकी मौत के यही लोग जिमादार हैं अगर आप रस्ता कोल देते तो शायद उस मा का उस बहन का उस बाप का उस भाई का उस फुब्धी का इंतिकाल नहोता है रस्ते बंद करके आप जिन्दियां बर्बाद कर रहे हैं आप हस्ते बस्ते घरों को उजाड रहे हैं कि यह सवाल बारा रब्रुलवल के हवाले से भी होता हैं अगर ऐसा कुई मरीज आ भी जाए तो वहां पर एंबॉलेंस डॉक्टर और बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं बलके हमारे अंदर भी सिर्फ यह नहीं है कि बीमार शक्स बाइट से आता है और उस नहीं होस्पिटल जाना होता है बलके हमारे अंदर हलके के अंदर ही कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो जखमी हो जाते हैं कुछ खवातीन ऐसी होती है जो घर जाती है और मेडिकल कैम्प वहां पर लगे होते हैं अगर ऐसा कोई पेशेंट आ भी जाए तो शिया कम्यून्टी उसक टी खिरमत किया लोगो मक्सूस होते हैं ना वो मातक्र में कर रहे होते अच्छों को जाने होते हैं वह जाने कर रहे होते हैं यह बने के बान कर और एकिशें अपर देखि़ होते ही लेकिं इसाड मे लेके खड़े होगे थे talking.. नवास ये शूल की जान की इफाजद कर रहे थे.. वह भी कि अ rot रहे है ना.. तो इसी तरह से वह भी तो इंसानियत की इफाजद कर रहे होते हैं.. हुसाली की हिफाजद कर रहे हो!! वह भी सब्सक्नी आपके स्वाहसिति MOM Teers You जो मेरे देखने में आए हैест ये तो आप देखें सुनी जो हैं वो बिलकुल मुसल्मान है। और अपस में मुसल्मानों की तो शादी हो सकती ला। कोई ऐसी बात नहीं है और इसमें अलमाएकराम ने और काफी मुश्रहीदों ने फत्वा भी दिया कि शादी हो सकती है निकाह हो सकता है लेकिन शर्त ये है कि वो एहल बैत अलेहिमुस्लाम का मुन करना हो उनको मानने वाला हूँ मैं कश्मीरी विस सुनी मुसल्मान हूँ और हम अपनी हम जमाद जिसका तालुक शिया इमामी इसमाईली से है मैं इस से अकदे निकाह करना चाहता हूँ सारे मुसल्मान फिर्कों का अपस में निकाह हो सकता है कर ले जी किसी ने मना नहीं किया अपने कुफ में शादी करो सुनी माज़ा में अधीस है हम पल्ला लोगों में ताके जेन भी मिलते हो ना बाद में लड़ाई जगड़ा होना है तो उससे बच जाएं सिर्फ सोच का फरक नहीं बलके स्टेटस का फरक भी बाद का लड़ाई जगड़ा डाल देता है हर चीज़ को देखना ज़रूरी का, इसमाईली, खारी से वो नका जिससे मरजी पढ़वाएं कोई फरक नहीं पढ़ता है जिससे मरजी नका पढ़वाएं नका इज़ाबो कबूल और हकमेर का नाम है चाहे सुनी नका पढ़ा रहा है चाहे शिया पढ़ा रहा है गवाहों की मुझूदगी में इजाबो कबूल, यानि कबूल करना एक दूसरे को, और हक मेर के वस्थ, ये निकाह है. पंझेश पाक है, यानि ताजी बी तच्वियो नी ताजीयों ने वब से प्चिज़ अनुक्म न वजाई है. हैं उसमें 다 कोई शोजण है ना हमारगें साथ से एक मुतसिर मदें फ्रए उती हैं ये तमाम चीज़ंग अलंम津 व्यांतना भे उनने ठाला, नो ये आधो आध लिए हम बार थे इस्छिद में बार बार ये आ उन्य लं però आ ले जाली मुदत की उजाइश कहां पे रहा जाती है ठीक है ताबूतों के आगे जुकने की और अलम के आगे नजरो न्याद रखने की और जो जुल जना के नाम पे जो गोड़े बनाए हुए हैं वो उनके नीचे से गुजरने की और उन गोड़ों को दफनाने की ये तो साकिब पकबर साब का जो क्लिप आया वो इसी के उपर ही आया शीया आलिम है उन्होंने का कि वहां पे हिंदू जो कुछ गाय के साथ करते थे हम तोहीद के नाम के उपर वो ही कुछ गोड़ों के साथ कर रहे हैं ये कौन सा दीन है तो अब उनके अंदर भी ये वाद उठी है और ह स्वाल आप जो ये कर रहे हैं कि ताजिया और पंजह और अलम गोमें मस्जिदों में रहे ह manifold है जकी है वो पाक हैं। आप अपने मौला के लिए बैठके गिरिया करते हैं जैसे के ये सुन्नत जुनाबे फातिमा तुजारा सलाम अल्हालेहा है कि जब जब रिसालत इमाब इस दुनिया से चले गए तो बीवी पाफ मदीना में रोया करती थी तो कुछ शेखाएन को बहुत इतराज हुआ बीवी के रोने पे जो तारीक में मजूद है तो बीवी के लिए एक बैतल हुजन के नाम से बैतल हुजन अगर उसका तरजमा किया जाए तो वो इमाम बारगा यह रोने वली जगा वो ही बनता है रोने का मकाम अब यहां बैतल हुजन जो है वो बीदी के लिए तामीर हुआ और बीदी वहां पर जाया करती थी वहां पर बाबा के लिए गिरिया करती थी इसलिए हम यह चीजें जो मासुमीन से मनसूब हैं कि निमाज पढ़ने के तो वहां पर कुछ मुनासिब नहीं लगता बलके ऐसे भी इमाम-बारगा और मसाजिद है जो बिल्कुल ही कठी इमाम बारगा इंदर निमाज भी होती है और जहां पर एक सेपरेट रूम बनाएगे और रमजान के बाद आगे रम्जान में भी बहुत नहीं देख सकते हैं रमजान में मस्रूफ हूं इसलिए नहीं दिखाते हैं अब देख सेथा जैयो नुदूफ है रमजान के बारगें क्यों टियुकमसरुफ है इसलिए तो उन्होंने कमरा बनाया हुए सेपरेट से उसके अंदर उन्हें तमाम अलम जो है ताजीया वगारा मासुमी狭नाSON, मासुमिन आप धन Day असमें कुछ are you, कुछ भी है ,कुछ भी जो मनसूथ है मासुमी इसास वा मनसूब दो औरर कमरे के अ लिए उन्हां कि रहत भी दा सक स्वाजुना है। जहां पे मोहम्मद हो थो जहां पे महम्मंद हो होते हैं और जहां पर एहल बैत हों वहां से मनसूब चीज़े भी होते हैं बेश्क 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 आपका बहुत शुक्रिया आप में खिंति वक्त अताफ हमाया अगो के पूर्डकास्ट मुक्सर रहा लेकिन जाहरे के नाजिन महजूस भी हुए और कमेंट सेक्शन में सहफ हो गई हो तो रब के हुजूर तुबा के तरफगार और माफी के खास्तगार हैं अपना ख्याल रखीगा दो हमें याद रखीगा अस्राम और प्रहमद प्रहमद नसीर ओफिशल की वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताके आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियो की अपडेट्स मिल सकें